नमस्कार दोस्तों, मैं राजिका अग्रवाल स्वागत करती हूं आप सभी का आज की इस वीडियो के अंदर। यहाँ हम करने वाले हैं पशु परिचर की साइंस का एक टॉपिक जिसका नाम क्या है, आनुवांशिकी यानी कि Genetics. तो Genetics के क्वेश्चन एग्जाम के अंदर कैसे बनते हैं, कैसे आपको उनको अप्रोच करना है, इसकी बात हम यहाँ पर करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं हम क्वेश्चन के साथ ही। क्वेश्चन क्या है आपका, किसके द्वारा आनुवंशिकता के विज्ञान को आनुवंशिकी कहा गया? Gregor Mendel, C Correns, H J Muller या डब्ल्यू बेटसन के द्वारा। सबसे पहले दो चीजों में डिफरेंस समझो। एक होता है आपके आनुवंशिकी यानी कि Genetics और एक होता है आनुवंशिकता यानी कि हेरिडिटी। क्या डिफरेंस है? Genetics तो क्या है, विज्ञान की एक शाखा है जिसमें आनुवंशिकता का अध्ययन किया जाता है। हेरिडिटी आनुवंशिकता क्या होती है? आपने कभी तो सुना होगा, तुम अपनी मम्मी जैसे दिखते हो, पापा जैसे दिखते हो। तो लक्षणों का एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाना आनुवंशिकता कहलाता है। क्लियर सभी को? अब यहाँ पर आनुवंशिकी जो है वो किसके द्वारा कहा गया? अब जल्दी जल्दी में आपने लगाया है टिक टिक की ग्रेगर जॉन मेंडल के द्वारा। नहीं, इनको तो आनुवंशिकी के पिता कहा जाता है, लेकिन अगर हम इसके विज्ञान को एक Genetics नाम किसने दिया, वो किसने कहा, तो ये यहाँ पर आपके कौन है, डब्ल्यू बेटसन है। आंसर आएगा अपना ऑप्शन द. ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, आनुवंशिकी के जनक किसको कहा जाता है? फादर ऑफ Genetics कौन है? F H C Crick, G J Mendel, Carolus Linnaeus या बीरबल साहनी। तो देखो जी, यहाँ पर आनुवंशिकी के पिता, आनुवंशिकी के जनक, जिन्होंने मटर के पौधे पर अपने संकरण प्रयोग किए और यहाँ पर कुछ नियम प्रतिपादित किए वंशागति के। कौन कौन से नियम थे? पहला प्रभाविता का नियम, दूसरा पृथक्करण का नियम, तीसरा स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम। तो किसको कहा जाता है? इसमें अपना आएगा क्या, ग्रेगर जॉन मेंडल, आंसर ब। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जीन शब्द किससे बनाया था, किसने बनाया था? T H Morgan, W L Johanson ने, जे मेंडल ने या डी ब्रीज ने। तो देखो जीन जो है वो क्या होते हैं, डीएनए के खंडी होती है और हमारे आनुवंशिकता की इकाई है कौन, जीन। इन्हीं के द्वारा तो लक्षण नियंत्रित होते हैं। जो जीन मम्मी से आए वो आपके लक्षण मम्मी से आ गए आप में, जो पापा से जीन आए वो वाले लक्षण पापा से आ गए आपके अंदर। तो ये क्या है, यहाँ पर आनुवंशिकता की इकाई है, डीएनए के खंडी होते हैं ये। अब यहाँ पर जो शब्द है वो किसने बनाया था, तो डब्ल्यू एल जोहानसन ने इसको बनाया था।
ठीक है, टी एच मॉर्गन साहब ने तो क्या किया, यहाँ पर ड्रोसोफिला मेलानोगैस्टर पर अपने प्रयोग किए, यहाँ पर सहलग्नता और पुनर्योजन यानी कि लिंकेज और रिकॉम्बिनेशन को बताया। मेंडल साहब कौन है, आनुवंशिकी के पिता है। इन्होंने तो इन जीन को क्या नाम दिया था, कारक नाम दे दिया था मेंडल साहब ने तो, ठीक है। और ह्यूगो ड्यूब्रीज ने क्या किया, वो तो परिवर्तन का सिद्धांत प्रतिपादित किया, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, मानव में गुणसूत्रों के कितने युग्म पाए जाते हैं। देखो हमारे अंदर दो प्रकार की कोशिका होती है, कौन कौन सी कोशिका है, एक होती है कायिक कोशिका यानी कि सोमैटिक सेल्स, और दूसरी आपकी होती है यहाँ पर जनन कोशिका। कायिक कोशिकाओं में विभाजन होता है और यह हमारे शरीर में वृद्धि करती रहती है, हमें शरीर की वृद्धि वृद्धि के लिए उत्तरदायी होती है कायिक कोशिका। जनन कोशिका क्या है, ये युग्मक है, अंड कोशिका और शुक्राणु, जिनमें गुणसूत्रों की संख्या आधी होती है। अब बात करते हैं गुणसूत्र कितने युग्म पाए जाते हैं। देखो गुणसूत्र हो चाहे जीन हो, दोनों जोड़े के रूप में मौजूद होते हैं। तो यहाँ पर जो गुणसूत्र होते हैं उनके 23 जोड़े मौजूद होते हैं, यानी कि टोटल गुणसूत्रों की संख्या होती है कितनी, 46। तो जोड़े कितने हो गए, 23। आंसर आएगा अपना ऑप्शन अ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मानव कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या कितनी है। पहले तो युग्म पूछा, अब क्या पूछा, संख्या पूछी है। यही कंफ्यूजन नहीं रखना है बस एग्जाम के अंदर। जोड़े पूछे तो एक जोड़े में दो होते हैं, यानी कि 23 जोड़े। संख्या पूछे तो कितनी आ जाएगी, 46। आंसर आएगा अपना यहाँ पर ऑप्शन स, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, मनुष्य में ऑटोसोम के कितने जोड़े होते हैं, 18, 22, 21 या 23। ऑटोसोम का मतलब क्या होता है, देखो जो गुणसूत्र होते हैं ना 46, उनमें यानी कि 23 जोड़ी, उनमें से जो 22 जोड़ी गुणसूत्र होते हैं, यानी कि जो टोटल 44 गुणसूत्र है, यानी कि 22 जोड़ी, वो आपके होते हैं ऑटोसोम क्रोमोसोम, जिनको हम अलिंग गुणसूत्र कहते हैं। इनसे लिंग का निर्धारण नहीं होता, ये लड़का लड़की दोनों में सेम होते हैं। एक जोड़ी यानी कि दो क्रोमोसोम जो आपके होते हैं वो होते हैं लिंग गुणसूत्र, सेक्स क्रोमोसोम। इससे डिटरमाइन होगा कि लड़का है या लड़की है। तो अगर बात करें फीमेल की, मादा के अंदर, वो सारी परिस्थितियों में एक जैसी रहेगी, यानी कि उसमें क्रोमोसोम होंगे एक्स एक्स। और अगर बात करें नर की तो यहाँ पर उनमें होंगे एक्स वाई गुणसूत्र, ठीक है। अब आपसे पूछा है ऑटोसोम के जोड़े, ऑटोसोम गुणसूत्र कितने हैं टोटल, चवालीस, चवालीस का जोड़ा बना दो बाईस, तो यहाँ पर बाईस जोड़ी ऑटोसोम होते हैं, आंसर आएगा ब।
ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, एक अनिषेचित मानव अंडे में सामान्यतः होता है। पहले अंडरलाइन कर लेना क्या पूछा है, अनिषेचित मानव अंड, तो मानव अंड और शुक्राणु क्या है आपके? अगुणित कोशिका, जनन कोशिका है। इनमें गुणसूत्रों की संख्या होती है सिर्फ एन, यानी कि आधी। तो जो 44 गुणसूत्र है ऑटोसोम, उनमें से आधे यानी कि 22 गुणसूत्र तो ऑटोसोम होंगे, और जो दो गुणसूत्र है सेक्स क्रोमोसोम, लिंग गुणसूत्र, उनमें से एक होगा। तो फीमेल के अंदर ही तो अंड कोशिका बनती है, तो उसमें तो दोनों परिस्थितियों में सिर्फ एक्स ही बनेगा, तो ये उसके अंदर कॉम्बिनेशन होगा एक अंड कोशिका के अंदर। अब आपसे क्या पूछा है, कौन सा क्रोमोसोम होगा अनिषेचित मानव अंड के अंदर? तो देखो, क्या एक एक्स क्रोमोसोम, क्या एक वाई क्रोमोसोम, एक एक्स और एक वाई, या एक एक्स, दो एक्स। तो देखो अनिषेचित है, गुणसूत्रों की संख्या आधी होती है, इसीलिए सिर्फ एक एक्स क्रोमोसोम होगा। आंसर क्या आएगा? ऑप्शन अ। ये मत लगा देना दो एक्स क्रोमोसोम, वो तो आपके सोमैटिक सेल्स के अंदर होता है। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, एक मानव कायिक कोशिका में कितने गुणसूत्र होते हैं? तेईस, छियालीस, पचास या अट्ठाईस? अब जल्दी जल्दी में इसका आंसर तेईस मत कर देना। कौन सी कोशिका पूछी है? कायिक कोशिका, ये आपके होती है टू एन, और जो जनन कोशिका होती है वो आपके होती है क्या? एन, यानी कि गुणसूत्र की संख्या आधी, तेईस। और आपके जो युग्मनज होता है वो कैसे बनता है? युग्मनज भी तो आपके अंडकोशिका और शुक्राणु से मिलकर बनता है, आधे गुणसूत्र उसके, आधे गुणसूत्र उसके, पूरे मिला के आपके क्या हो गए? टू एन। तो युग्मनज आपके टू एन स्ट्रक्चर होती है। अब कायिक कोशिका टू एन है, यानी कि आपकी क्या हो जाएगी? छियालीस गुणसूत्र हो जाएंगे। आंसर आएगा ऑप्शन ब। क्लियर? चलिए ऐसे क्वेश्चन उड़ेंगे आपके Genetics के, सिंपल सिंपल चीजें हैं, बस याद रखनी है, है ना। मानवों में गुणसूत्र संख्या 21 की त्रिगुणसूत्रता उत्तरदायी है। हीमोफीलिया के लिए, क्लाइनफेल्टर के लिए, डाउन के लिए, टर्नर के लिए। ट्रिक याद करो। ट्रिक क्या है? देखो, सबसे पहले जो आपके ऑटोसोम क्रोमोसोम है, अलिंग गुणसूत्र है, उनके लिए आपको एक ट्रिक याद करनी है। क्या? तेरह को पटाऊं, ये क्या है आपकी ट्रिक है, अदरवाइज नहीं लेना है। तेरह को पटाऊं, अठारह को वर्ल्ड टूर कराऊं, <laughs> अठारह को वर्ल्ड टूर कराऊं और इक्कीस को डायमंड रिंग दिलाऊं। ठीक है, ये आपको यहाँ पर ट्रिक याद करनी है। किसके लिए? अलिंग गुणसूत्र पर अगर उनकी संख्या कम ज्यादा होती है तो उसके लिए। ठीक, अब देखो, अगर तेरहवीं जोड़ी जो गुणसूत्र है उस पर ट्राइसोमी हो रही है, ट्राई का मतलब होता है तीन, तो अगर तेरहवीं जोड़ी पर दो की जगह तीन गुणसूत्र आ जाते हैं तो आपके क्या हो जाता है? पटाऊ सिंड्रोम हो जाता है। कौन सा? पटाऊ सिंड्रोम।
अठारहवें जोड़ी गुणसूत्र पर अगर ट्राइसोमी हो जाती है तो आपके वर्ड से क्या बनेगा, एडवर्ड, तो हो जाता है एडवर्ड सिंड्रोम, ठीक। और अगर 21वें जोड़ी गुणसूत्र पर ट्राइसोमी हो जाती है तो ड से क्या बनेगा, डाउन सिंड्रोम, जिसको हम मंगोलिज्म भी बोलते हैं, है ना, मंगोलिज्म मूर्ख भी इसको बोलते हैं, चेहरा मंगोलो जैसा रहता है इसीलिए। तो तीन यहाँ पर क्या है, ये डिजीज है, तीन रोग है, आनुवंशिक विकार है या गुणसूत्रीय विकार है, और तीनों में क्या हो रही है, ट्राइसोमी हो रही है। तो बस ये तीन का आंकड़ा याद रखना है ना। तो तेरह को पटाऊं, तेरहवें गुणसूत्र पर ट्राइसोमी पटाऊ सिंड्रोम, अठारहवें पर ट्राइसोमी एडवर्ड, इक्कीसवें पर तो डाउन सिंड्रोम। अब आपसे क्या पूछा है, इक्कीसवें पर त्रिगुणसूत्रता यानी कि ट्राइसोमी हो रही है तो पाएड यानी कि डाउन सिंड्रोम, क्या आ जाएगा, ऑप्शन स आ जाएगा, है ना। तो ऐसे जो बच्चे पैदा होते हैं उनका मुंह आंशिक रूप से खुला होता है, जीभ में खांच होती है, जन्मजात हृदय रोग होता है, पॉलक्रिज्म होते हैं, चपटा माथा होता है ना, इस तरीके से उनके लक्षण होते हैं डाउन सिंड्रोम वालों के। हीमोफीलिया के अंदर क्या होता है, इसको हम कहते हैं रॉयल डिजीज। क्वीन विक्टोरिया ना अपने वंशजों में इसका वाहक थी, राजघराने से शुरुआत, इसीलिए इसको कह रहे हैं रॉयल डिजीज। रक्त का थक्का नहीं जमता है ना, देर से जमता है बहुत। क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम, अब देखो ये तो मैंने आपको क्या बताई थी, अलिंग गुणसूत्र के लिए ट्रिक। आपको लिंग गुणसूत्र के लिए ट्रिक क्या याद रखनी है, देखो लिंग गुणसूत्र के लिए ट्रिक है आपकी यहाँ पर, फिल्टर कब टर्न करना है, फिल्टर कब टर्न करना है। अब देखो फिल्टर कब टर्न करना है तो कैसे याद करेंगे, देखो जी फिल्टर से क्या बनेगा, क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम, ठीक है, कौन सा, क्लाइनफेल्टर। कब से क्या बन जाएगा, जेकब, और टर्न से क्या बन जाएगा, टर्नर। तो अगर यहाँ पर एक मेल जो होता है उसके अंदर एक एक्स गुणसूत्र की अधिकता हो जा रही है तो वो आपके क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम। अगर एक वाई गुणसूत्र ज्यादा हो जा रहा है तो जेकब सिंड्रोम। एक एक्स गुणसूत्र की कमी हो जा रही है यानी कि एक एक्स गुणसूत्र कम, गुणसूत्र 45 रह जा रहे हैं तो टर्नर। क्लाइनफेल्टर बड़ा सा नाम है तो यानी कि ये दोनों जो किस होंगे, किस में होंगे, नर में। ये जो होगा वो किस में होगा, फीमेल में, ठीक है, टर्नर सिंड्रोम। क्लियर। तो अब देखो यहाँ पर क्लाइनफेल्टर में एक एक्स गुणसूत्र की अधिकता, तो ऐसे पुरुषों में स्त्री जैसे लक्षण दिखने लगते हैं। टर्नर में क्या होगा, स्त्रियों के अंदर होगा, स्त्रियां बांझ होगी, एक एक्स गुणसूत्र कम होगा। क्लियर सभी को? ये ट्रिक याद करो, साइंस पूरी ट्रिक है आपकी। क्लियर। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, लड़का होगा या लड़की किस पर निर्भर करेगा? माँ पर, पापा पर, दादी पर या दादा पर? अब देखो, पहले के जमाने में टोका जाता था लड़की को कि तूने लड़की पैदा की, उसको जिम्मेवार ठहराया जाता था, लेकिन क्या वो सच में जिम्मेवार है? नहीं। लड़की के अंदर गुणसूत्र होते हैं चौवालीस प्लस एक्स एक्स और लड़के के अंदर होते हैं चौवालीस प्लस एक्स वाई। जब अंडकोशिका बनती है तो इसके आधे गुणसूत्र जाते हैं, जब शुक्राणु बनते हैं तो इसके आधे गुणसूत्र जाते हैं। तो फीमेल तो दोनों ही परिस्थिति में एक्स गुणसूत्र देगी। डिपेंड किस पे करेगा? अगर मेल ने अपना एक्स क्रोमोसोम दिया है तो लड़की बनेगी, मेल ने अगर अपना वाई क्रोमोसोम दिया है तो लड़का बनेगा। तो लड़का होगा या लड़की किस पर निर्भर कर रहा है? पिता पर निर्भर कर रहा है ना, क्योंकि उसने अपना एक्स या वाई क्रोमोसोम दिया है। ठीक है, तो जिम्मेवार कौन है? पापा है। ठीक, आंसर आएगा ऑप्शन ब। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से आनुवांशिकीय इकाई कौन है? जीन, डीएनए, आरएनए या न्यूक्लियोटाइड? देखो यहाँ पर आनुवांशिकता या आनुवांशिकीय इकाई जो है वो आपके कौन होती है? जीन। ये किसका ही भाग है? डीएनए की भाग। जैसे ये क्या है, यहाँ पर डबल हेलिकल स्ट्रक्चर है डीएनए की, तो इसके जो खंड होते हैं ना वही आपके जीन होते हैं जो कि लक्षणों को नियंत्रित करते हैं। डीएनए क्या है? यहाँ पर हमारा आनुवंशिक पदार्थ होता है डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक अम्ल, तीन चीजों से मिलकर बना है ये, किस किस से? यहाँ पर न्यूक्लियोटाइड का बहुलक है ना, तो तीन चीजें कौन कौन सी है? नाइट्रोजन क्षार, दूसरा पेंटोज शर्करा और तीसरा फॉस्फेट समूह। आरएनए में क्या होता है? सिर्फ एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन होती है, इसे रिबन लाइक स्ट्रक्चर होती है। ठीक, न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोटाइड ये तीन चीजें मिलकर बना रही है, फॉस्फेट समूह, नाइट्रोजन क्षार और तीसरा आपके पेंटोज शुगर। ठीक, चलिए, कौन सा ऐसा जीन है जिससे युक्त बीज की प्रजनन शक्ति समाप्त हो जाती है तथा उससे दोबारा फसल नहीं ली जा सकती? Traitor gene, hybrid gene, terminal gene या ट्रांसजेनिक जीन। तो देखो, ऐसा जीन कौन सा है जिसकी प्रजनन शक्ति समाप्त हो जाती है और दोबारा फसल नहीं ली जा सकती? तो ऐसा होता है ना, आ, कहीं पे काम करते हैं वहां से टर्मिनेट कर दिया जाता है, उसको निकाल दिया जाता है, फिर वो उस जगह पे काम नहीं करते। ऐसे ही बीज है, दोबारा फसल जिससे नहीं ली जा सकती, यानी कि ये तो समाप्त हो गया, निकल गया, यानी कि टर्मिनल जीन आंसर आएगा अपना ऑप्शन स। हुआ ना याद ऐसे? चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, सामान्य मानव नर में गुणसूत्र गठन होगा। सामान्य है और मानव नर है, अब शुक्राणु ने पूछा है, नर पूछा है, नर के अंदर गुणसूत्र छियालीस प्लस एक्स वाई, चवालीस प्लस एक्स वाई, बयालीस प्लस एक्स एक्स, चवालीस प्लस एक्स एक्स।
हमें पता है टोटल गुणसूत्र होते, होते हैं छियालीस, तो जल्दीबाजी में इसको टिक मार्क कर देना एक्स वाई देख के। यहाँ छियालीस लिखा हुआ है तो यहाँ पर चौवालीस तो ऑटोसोम है और एक एक्स और एक वाई है, तो यहाँ पर कॉम्बिनेशन क्या होगा, ब आएगा अपना आंसर, ना कि अ। ये किस में होगा, फीमेल के अंदर होगा, मादाओं के अंदर। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, पुनेट वर्ग से हम किसका अध्ययन करते हैं? इसको हम पनेट आरेख वर्ग भी बोलते हैं। तो यहाँ पर पुनेट वर्ग से किसका अध्ययन कर रहे हैं, कोशिका जीव विज्ञान का, जिसको हम क्या कहते हैं, साइटोलॉजी कहते हैं। कोशिका का अध्ययन है ना, साइटोलॉजी कहलाता है। जैव विकास का यानी कि इवोल्यूशन का, प्रकाश संश्लेषण फोटोसिंथेसिस का या अनुवंशिकी का। तो देखो मेंडल साहब ने एक जोड़ी विपर्यासी लक्षणों के मध्य क्रॉस कराया एक संकर संकरण में, लंबे पादपों का क्रॉस कराया बौने पादपों के साथ, तो यहाँ पर एफ वन पीढ़ी के अंदर सारे पादप लंबे प्राप्त हुए। अब इन्होंने इसका इसी के साथ क्रॉस करवाया तो उसके लिए उन्होंने क्या करा, ये पनेट वर्ग बनाए। ठीक है, इसके दोनों युग्मक यहाँ लिख दिए, इसका इसके साथ करा रहे तो यानी कि वो दोनों युग्मक यहाँ लिख दिए, इसका इसके साथ क्रॉस कराया तो कैपिटल कैपिटल टी, इसका इसके साथ कराया कैपिटल टी स्मॉल टी, इसका इसके साथ कैपिटल टी स्मॉल टी और इसका इसके साथ कराया स्मॉल टी स्मॉल टी। इस तरीके से ये जो यहाँ पर है इसको हम कहते हैं चेकर बोर्ड या पुनेट वर्ग। तो किसके अंदर आनुवंशिकी का अध्ययन किया जाता है, Genetics का। ठीक है, आंसर आएगा ऑप्शन ड। ठीक, चलिए विपरीत लक्षणों के संकेतक जीनी जोड़े को क्या कहा जाता है? अलील, एफ वन पीढ़ी, जीन प्रारूप या एकल संकर। देखो विपरीत लक्षणों के संकेतक जीनी जोड़े, एकल संकरण तो किसे कहते हैं, एक जोड़ी विपर्यासी लक्षणों के मध्य क्रॉस को कहते हैं, तो क्रॉस के बारे में तो पूछा ही नहीं है। जीन प्रारूप किसे कहते हैं, जो जेनेटिक कोड आता है एक तरीके से, जैसे मान लो कैपिटल टी है, कैपिटल टी है, कैपिटल टी स्मॉल टी और स्मॉल टी स्मॉल टी का रेशो क्या आया हमारे यहाँ पर, एक अनुपात दो अनुपात एक आया। अभी हमने करके देखा मोनोहाइब्रिड क्रॉस में, तो ये जो रेशो है इसको हम कहते हैं जीन प्रारूप, जीनोटाइप रेशो। ठीक है, तो ये तो ये हो गया। एफ वन पीढ़ी क्या हुआ, जब हमने लंबे पादप का बौने पादप के साथ क्रॉस कराया तो जो आने वाली संतति थी ना कैपिटल टी स्मॉल टी, इसको हमने एफ वन पीढ़ी कहा। ठीक है, तो यहाँ पर ये भी नहीं, आंसर क्या आएगा, अलील्स, जिनको हम क्या कहते हैं, युग्म विकल्पी कहते हैं। क्या कहा जाता है, युग्म विकल्पी कहा जाता है। आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, डीएनए और आरएनए के शर्करा अणु में अंतर है। दूसरे कार्बन पर ऑक्सीजन का अभाव, तीसरे कार्बन पर ऑक्सीजन की उपस्थिति, तीसरे कार्बन पर नाइट्रोजन का अभाव या दूसरे कार्बन पर नाइट्रोजन की उपस्थिति। देखो डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है, डीऑक्सीराइबोज शर्करा।
क्या फुल फॉर्म है इसका? डीऑक्सी राइबोज शर्करा। अब जो ये यहाँ पे शुगर होती है ना शर्करा, वो कौन सी होती है? पेंटोज। पेंट का मतलब होता है पांच, तो जिस शर्करा में पांच कार्बन है वो उपस्थित होगी। तो देखो ये एक ऑक्सीजन, एक दो तीन चार, चार कार्बन और एक यहाँ पे जुड़ा रहता है, ठीक है। अब देखो राइबोज शर्करा जो है यहाँ पे पेंटोज हमने बना ली। डीऑक्सी, डीऑक्सी का मतलब क्या है? यहाँ पे ऑक्सीजन की कमी हो रही है, तो जो दूसरा कार्बन होता है, यहाँ से नंबरिंग करते हैं वन टू, है ना, तो दूसरा जो कार्बन होता है वहां पर एक ऑक्सीजन कम होता है डीएनए में, जबकि आरएनए के अंदर दूसरे कार्बन पर ऑक्सीजन उपस्थित होता है, है ना। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, दूसरे कार्बन पर ऑक्सीजन का अभाव हो रहा है डीएनए में, है ना, तो इससे हम इसको अलग अलग करते हैं। आंसर क्या आएगा? ऑप्शन अ आंसर आएगा। कौन सा कार्बन है? दूसरा कार्बन है, ठीक। चलिए, जीव में यकायक पैतृक परिवर्तन को क्या कहते हैं? प्रजनन, उत्परिवर्तन, अनुकूलित या क्लोनल चयन। देखो अचानक होने वाले परिवर्तनों को क्या कहा जाता है? यहाँ पर उत्परिवर्तन, म्यूटेशन कहा जाता है। इंग्लिश में क्या कहते हैं हम इसको? म्यूटेशन कहते हैं। तो जो आपके यहाँ पर उत्परिवर्तन होता है ना, उसमें क्या होगा, जैसे मान लो कोई डीएनए का खंड है, ठीक, अब यहाँ पर ए जो है वो जुड़ता है टी के साथ और सी जुड़ता है जी के साथ। मान लो कि इस कॉम्बिनेशन की जगह कोई दूसरा कॉम्बिनेशन आ जाए तो अचानक से उत्परिवर्तन हो जाता है, डीएनए के सीक्वेंस में चेंज हो जा रहा है, तो उसी को हम कहते हैं उत्परिवर्तन। अब ये धनात्मक भी हो सकते हैं, ऋणात्मक भी हो सकते हैं। इन्हीं की वजह से, उत्परिवर्तन की वजह से ही विकास होता है, इवोल्यूशन होता है, ठीक है। आंसर आ जाएगा ऑप्शन ब। क्लियर? चले आगे, अगला क्वेश्चन देखिए। दो अथवा अधिक भिन्न आनुवंशिकीय युक्त पादपों को क्रॉस कर फसल की नई किस्म का निर्माण कहलाता है। संकरोज, अलैंगिक जनन, उत्परिवर्तन या संकरण। तो देखो दो या ज्यादा भिन्न आनुवंशिक युक्त पादपों का क्या करवा लेते हैं, यहाँ पर दो अलग अलग है, उनको क्या करवा लिया, एक साथ क्रॉस करवा लिया और नई संतति उत्पन्न कर ली, तो उसको हम कहते हैं क्रॉस यानी कि संकरण। आंसर आएगा अपना ऑप्शन द. उत्परिवर्तन अचानक होने वाले परिवर्तन। अलैंगिक जनन क्या है, जिसमें एक जीव के द्वारा ही अनेक संतति उत्पन्न कर दी जाती है, उसको कहते हैं अलैंगिक जनन, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए नंबर 19, आणविक जीव विज्ञान में मूल सिद्धांत का विचार किसने प्रस्तुत किया? देखो आणविक जीव विज्ञान यानी कि मॉलिक्यूलर बायोलॉजी की बात हो रही है, किसकी? मॉलिक्यूलर बायोलॉजी की यहाँ पर बात हो रही है। मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में मूल सिद्धांत जिसको हम क्या कहते हैं, सेंट्रल डोगमा कहते हैं। क्या कहा जाता है बच्चे इसको?
सेंट्रल डोगमा कहा जाता है। इसका विचार जो है वो किसने प्रस्तुत किया? मेंडल ने, Thomas Hunt, T H Morgan ने, फ्रेडरिक ग्रिफिथ ने या फ्रांसिस क्रिक ने? तो देखो जो सेंट्रल डोगमा है वो है क्या? देखो सेंट्रल डोगमा में क्या होता है, जो आपका डीएनए होता है ना, डबल स्टैंडर्ड डीएनए, उस डीएनए से पहले डीएनए का ही फॉर्मेशन होता है, जिसको हम क्या कहते हैं यहाँ पर रेप्लिकेशन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? रेप्लिकेशन कहते हैं डीएनए से डीएनए का बनना। अब इस डीएनए से एमआरएनए बनता है, दूत आरएनए या मैसेंजर आरएनए, इसको हम कहते हैं अनुलेखन या ट्रांसक्रिप्शन। ठीक है, एग्जाम के अंदर ना अनुलेखन नहीं लिखा आता, कभी कभी ट्रांसक्रिप्शन लिखा आ जाता है, तो याद रखना। इसको हम क्या कहते हैं? ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। और फिर इस आरएनए से क्या बनता है? प्रोटीन बनता है, जिसको प्रोटीन सिंथेसिस की प्रोसेस को अनुवादन, रूपांतरण, स्थानांतरण या ट्रांसलेशन कहते हैं। तो इसको हम क्या कहते हैं? अनुवादन, रूपांतरण, स्थानांतरण या फिर ट्रांसलेशन कहा जाता है। ठीक है, तो ये आगे की साइड ही चलने वाली प्रोसेस है। इसको प्रस्तुत किसने किया? इसका विचार फ्रांसिस क्रिक ने। आंसर आएगा ऑप्शन द। ग्रेगर मेंडल तो कौन है? पाइसम सेटाइवम मटर के ऊपर अपने प्रयोग किए, आनुवंशिकी के पिता है, सात जोड़ी विपर्यासी लक्षणों पर प्रयोग किए। थॉमस हंट मॉर्गन ने ड्रोसोफिला मेलानोगैस्टर के ऊपर अपने प्रयोग किए। फ्रेडरिक ग्रिफिथ साहब ने स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी के साथ अपने प्रयोग किए, ये बताने के लिए कि आनुवंशिक पदार्थ क्या है। ठीक है, चलिए, मेंडल ने अपने प्रयोगों के लिए कितने विषम लक्षण चुने थे? सात, आठ, नौ या दस? तो कितने विपर्यासी लक्षण लिए थे? सात जोड़ी। कौन कौन से थे? तो याद करो, देखो तने की लंबाई थी, लंबापन बौनापन, पुष्प का कलर था, पुष्प की स्थिति थी, फली का रंग था, यहाँ पर फली की आकृति थी, साथ के साथ बीज की आकृति और बीज का रंग, ये सात जोड़ी विपर्यासी लक्षण लिए। तो आंसर क्या आएगा अपना? ऑप्शन आ। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। आनुवंशिक विकार जिसमें रक्त का थक्का सामान्यतः नहीं जमता है, cystic fibrosis, thalassaemia, sickle cell anaemia या हीमोफीलिया। बताया था अभी मैंने, हीमोफीलिया जिसको हम क्या कहते हैं, रॉयल डिजीज कहते हैं, रक्त का थक्का जमाने के लिए जो उपयुक्त जीन है उसकी कमी हो जाती है, तो इसीलिए हम इसको क्या कहते हैं, हीमोफीलिया कहते हैं, जिसमें वाहक कौन है, मादा यानी कि फीमेल है, लेकिन इससे ग्रसित कौन होगा, नर होगा। सिकल सेल एनीमिया में क्या होता है, देखो जो बीटा ग्लोबिन चेन होती है उसमें सिक्स पोजीशन पर वैलिन अमाइ ग्लूटामिन अमाइनो एसिड की जगह कौन सा आ जाता है, ग्लूटामिन।
अमाइनो एसिड की जगह आपके आ जाता है वैलिन अमाइनो एसिड, जिसकी वजह से जो आपके आरबीसी, जो कि यहाँ पर कैसी होती है, उभयावतल शेप की होती है, वो सिकुड़कर कैसी हो जाती है, हंसियाकार या अर्धचंद्राकार हो जाती है, उसको हम कहते हैं सिकल सेल एनीमिया। ठीक, थैलेसीमिया में क्या होता है, आरबीसी का थैला खाली होने लगता है। आरबीसी का जीवन काल वैसे 120 दिन होता है, लेकिन इसमें फिर जल्दी जल्दी मरने लगती है, वो थैला खाली हो रहा है, आरबीसी का नंबर कम हो रहा है, तो उसको हम कहते हैं थैलासीमिया। ठीक है, आंसर अपना आ जाएगा ऑप्शन द। चलिए, जैव आवर्धन से क्या तात्पर्य है? शरीर में कैंसर कोशिकाओं का तेजी से बढ़ना, उत्तरोत्तर पोषण स्तरों के जीवों में पीड़कनाशियों की मात्रा का बढ़ना, शरीर के सूक्ष्मदर्शी भागों को सूक्ष्मदर्शी से देखना, विशिष्ट क्षेत्र में एक जाति के सदस्यों की संख्या का अचानक बढ़ना। देखो, जैव आवर्धन को इंग्लिश में हम कहते हैं बायोमैग्निफिकेशन। क्या कहा जाता है? बायोमैग्निफिकेशन कहा जाता है। अब देखो इसमें क्या होता है जैव आवर्धन के अंदर, जैसे आप अपनी फसलों को खराब होने के लिए पीड़कनाशियों का प्रयोग कर रहे हो, डीडीटी का छिड़काव कर रहे हो। अब पेड़ क्या है, उत्पादक है, उनके थ्रू ये जो आपके पीड़कनाशी है वो फूड चेन में, खाद्य श्रृंखला में एंटर कर जाते हैं। अब पेड़ पौधों को यानी कि उत्पादकों को खाया प्राथमिक उपभोक्ता ने, प्राथमिक को द्वितीयक ने, द्वितीयक को तृतीयक ने, तो जो शीर्षस्थ उपभोक्ता होते हैं उनमें इनकी मात्रा, पीड़कनाशियों की मात्रा ज्यादा हो जाती है। इसी को हम क्या कहते हैं, जैव आवर्धन, बायोमैग्निफिकेशन कहते हैं। तो देखो, उत्तरोत्तर पोषण स्तरों यानी कि बढ़ते हुए पोषण स्तरों के जीवों में पीड़कनाशियों की मात्रा का बढ़ना ही जैव आवर्धन कहलाता है। आंसर आएगा ऑप्शन द। ठीक, चलिए, हाँ जी भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। मेंडल का स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम किसके अवलोकनों पर आधारित था? एक संकर संकरण, द्वि संकर परीक्षण या बैक क्रॉस। तो देखो, मेंडल ने ना तीन नियम प्रतिपादित किए। कौन कौन से तीन नियम थे? पहला था प्रभाविता का नियम, लॉ ऑफ डोमिनेंस। क्या कहता है कि प्रथम पीढ़ी में केवल प्रभावी लक्षण ही व्यक्त होते हैं, अप्रभावी नहीं होते, इसको हम कहते हैं प्रभाविता का नियम। दूसरा है पृथक्करण का नियम, विसंयोजन का नियम, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन, कि युग्मक जो है वो अलग अलग हो जाते हैं। तो यहाँ पर ये जो दोनों नियम प्रतिपादित किए वो तो एक संकर संकरण मोनोहाइब्रिड क्रॉस के आधार पर किए। मोनोहाइब्रिड क्रॉस का मतलब है सिर्फ एक जोड़ी विपरासी लक्षणों के मध्य क्रॉस, जैसे कि पौधे की लंबाई में क्रॉस करा लिया, ठीक है, लंबापन और बौनापन में। लेकिन जब दो जोड़ी विपर्यासी लक्षणों के मध्य क्रॉस करवाया जाता है तो उसको कहते हैं द्विसंकर संकरण, डाई हाइब्रिड क्रॉस, जिसमें क्या होगा, दो लक्षण लेते हैं, जैसे कि यहाँ पर बीज की आकृति और बीज का रंग ले लिया, तो यहाँ पर गोल पीले बीजों का झुर्रीदार हरे के साथ क्रॉस करवा दिया, है ना। तो इसके आधार पर लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट का नियम प्रतिपादित किया, थर्ड लॉ वंशागति का, द्विसंकर संकरण के आधार पर। आंसर आएगा ऑप्शन ब।
कुछ एक दो टर्म और मैं आपको बता रही हूं, याद रखना। <laughs> जो प्रभाविता का नियम है उसके यहाँ पर एक्सेप्शन क्या है? अपूर्ण प्रभाविता, इनकम्प्लीट डोमिनेंस। कभी कभी क्या होता है, जब एक जोड़ी विपर्यासी लक्षणों के मध्य क्रॉस करवाते हैं ना, तो एफ वन पीढ़ी के अंदर प्रभावी लक्षण व्यक्त नहीं होते। कोई जो प्रभावी लक्षण है वो पूर्ण तरीके से अप्रभावी को दबा नहीं पाता, इसीलिए यहाँ पर एक तीसरा कलर मिलता है, उसको कहते हैं अपूर्ण प्रभाविता। इसका एग्जाम्पल क्या है यहाँ पर? स्नैप ड्रैगन एंटीराइनम। एग्जाम में कई बार ना इसका ऑप्शन ये पूछा जाता है, एग्जाम्पल एंटीराइनम, ठीक है। और दूसरा आपके क्या होता है? सहप्रभाविता। एक सहप्रभाविता को हम कहते हैं कोडोमिनेंस, जिसमें जब यहाँ पर क्या होगा, जो जनरेशन आती है उसमें दो लक्षण एक साथ साथ अभिव्यक्त होते हैं, जैसे कि blood group A B, A वाला जीन भी है इसमें, बी वाला जीन भी है इसमें, ठीक है। तो वो आपके ब्लड ग्रुप सहप्रभाविता का एग्जाम्पल है। तो ये जो है दोनों वो किसके अपवाद हैं? प्रभाविता के नियम के, ठीक है, याद रहेगी चीज। चलें आगे, चलिए। मानव जाति में लिंग निर्धारण किस विधि पर आधारित है? हमारे में कौन सा सेक्स डिटर्मिनेशन होता है? एक्सओ प्रकार का, एक्स एक्स प्रकार का, एक्स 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 वाई प्रकार का या जेड डब्ल्यू प्रकार का? बताइए कौन सा आएगा। देखो हम ये जो होता है जेड डब्ल्यू वो तो किसमें होगा? पक्षियों के अंदर होता है ना। हमारे अंदर फीमेल एक्स एक्स होती है और मेल एक्स वाई होता है, यानी कि यही होगा हमारे अंदर। आंसर आएगा ऑप्शन स, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, डीएनए का चाकू कहलाता है। डीएनए का चाकू यानी कि उसको काटने वाला कौन है? लाइगेज, गायरेज, प्रतिबंधित एंडोन्यूक्लिएज या हेलिकेज। तो देखो यहाँ पर जो डीएनए के खंड होते हैं उनको काटने के लिए यहाँ पर प्रतिबंधन एंजाइम चाहिए होता है, जिसको हम कहते हैं रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज या फिर रेस्ट्रिक्शन एक्सोन्यूक्लिएज। एक्सोन्यूक्लिएज किनारे से डीएनए को काटता है, एंडोन्यूक्लिएज अंदर से डीएनए को काटता है। तो इनको हम क्या कहते हैं? आणविक कैंची, मॉलिक्यूलर सीजर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? आणविक कैंची, मॉलिक्यूलर सीजर भी, ठीक है। हेलिकेज क्या करता है यहाँ पर? अनकॉइलिंग करता है, खोलता है डीएनए खंड को। लाइगेज क्या करता है? उनको जोड़ने का काम करता है, डीएनए के खंडों को जोड़ेगा, ठीक है। गायरेज क्या करता है यहाँ पर? जो गायरेज एंजाइम होता है वो तनाव को कम करता है, ठीक। चलिए, ग्रेगर मेंडल ने आनुवंशिक प्रयोग के लिए किस पादप का प्रयोग किया? Pisum sativum, Triticum aestivum, Oryza sativa, Gossypium hirsutum. बताइए किसका प्रयोग किया मेंडल साहब ने?
तो ग्रेगर जॉन मेंडल ने, आनुवंशिकी के पिता जो है, उन्होंने उद्यान मटर के ऊपर अपने प्रयोग किए, जिसको हम क्या कहते हैं, पाइसम सेटाइवम कहते हैं। आंसर आएगा अपना ऑप्शन अ। कितनी जोड़ी विपर्यासी रिएक्शन? सात जोड़ी। क्लियर? चलिए, बीटी पादप में बीटी का क्या मतलब है? भारत प्रौद्योगिकी, वानस्पतिक प्रौद्योगिकी, बैसिलस थुरिंजिएंसिस या जैव प्रौद्योगिकी। तो देखो बीटी पादप जो होती है, जैसे कि अगर हम बात करें बीटी कपास की, बीटी कॉटन की, तो वहां पर ये क्या है, एक आनुवंशिक अभियांत्रिकी के द्वारा तैयार की गई ये किस्म है, किसकी? बीटी कॉटन की। देखो उसमें कीड़ा लग जाता है, वो खराब होता है, इसके लिए उसको रूपांतरित किया गया और ये तैयार की गई बीटी कॉटन। तो यहाँ पर बीटी का मतलब क्या है? Bacillus thuringiensis. आंसर क्या आएगा अपना? ऑप्शन स। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, मेंडल के द्वारा अध्ययन किए गए मोनोहाइब्रिड क्रॉस के F2 phenotype का अनुपात क्या है? तो देखो मेंडल साहब ने मोनोहाइब्रिड क्रॉस यानी कि एक संकर संकरण, कौन सी जनरेशन पूछी है? F2 generation. क्या पूछा है? फिनोटाइप पूछा है। तो फिनोटाइप छोटा होता है, जीनोटाइप बड़ा होता है, ऐसे याद करोगे। फिनोटाइप तीन अनुपात एक था, ठीक है, तीन आपके लंबे पादप थे और एक आपका बौना पादप, ठीक। अगर हम जीनोटाइप की बात करें तो वो एक दो एक था, ठीक। Capital T capital T capital T small T small T small T. Clear सभी को? तो यहाँ पर आंसर क्या आएगा? तीन अनुपात एक। एक अनुपात एक आएगा क्या? नहीं, आंसर आएगा तीन अनुपात एक। क्लियर? चलिए, कौन सा नाइट्रोजन क्षार पायरिमिडीन का भाग नहीं है? यूरेसिल, थायमिन, साइटोसिन या गुआनिन। तो देखो नाइट्रोजन क्षार क्या होते हैं? जो कि आपके डीएनए का निर्माण करते हैं। नाइट्रोजन क्षार, पेंटोज शर्करा और फॉस्फेट समूह। दो प्रकार के होते हैं नाइट्रोजन क्षार। कौन कौन से नाइट्रोजन बेस आपके? दो प्रकार के, प्यूरीन और दूसरा आपका पिरिमिडीन। अब देखो प्यूरीन को कैसे याद करना है, ट्रिक याद करो फटाफट से। पबजी खेलते थे नहीं खेलते थे? तो पबजी से याद करना है। देखो पीयू यानी कि प्यूरीन, बी की जगह क्या लिख देना है, बस ए, और जी की जगह जी। तो एडिनिन और गुआनिन जो है वो प्यूरीन के अंदर आते हैं, पिरिमिडीन के अंदर थाइमिन, साइटोसिन और यूरेसिल आते हैं। तो देखो ये तीनों आपके पिरिमिडीन है, लेकिन ये नहीं है गुआनिन, ये प्यूरीन है। आंसर आएगा ऑप्शन द. ठीक है, और आज का लास्ट क्वेश्चन देखिए अपना Genetics का। इसके बाद आप एग्जाम के अंदर क्वेश्चन गलत नहीं करके आएंगे Genetics का। देखिए आरएनए अणु में थाइमिन के स्थान पर पाया जाने वाला नाइट्रोजन बेस कौन सा है? एडेनिन, यूरेसिल, गुआनिन या साइटोसिन। तो देखो जब डीएनए की बात करते हैं <coughs> तो डीएनए के अंदर एडेनिन जुड़ता है थाइमिन से हाइड्रोजन के डबल बॉन्ड से, और साइटोसिन जुड़ता है ग्वानिन से हाइड्रोजन के ट्रिपल बॉन्ड से। आरएनए की बात करें तो इसमें एडेनिन जुड़ता है किसके साथ, यूरेसिल के साथ हाइड्रोजन के डबल बॉन्ड से। थाइमिन के स्थान पर क्या होता है, यूरेसिल। और साइटोसिन जुड़ता है किसके साथ, ग्वानिन के साथ ट्रिपल बॉन्ड से। तो बस ये थाइमिन की जगह क्या प्रेजेंट होता है आरएनए में, यूरेसिल प्रेजेंट होता है, इसीलिए यहाँ पर ज्यादा स्टेबल डीएनए है ना कि आरएनए। तो यहाँ पर क्या मौजूद होता है, थाइमिन के स्थान पर यूरेसिल। आंसर आएगा ऑप्शन ब। क्लियर सभी को? तो आज हमने किए हैं Genetics के क्वेश्चंस। मजा आया आपको करके? एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन बनते हैं, डायरेक्ट आंसर टिका के आने। क्लियर सभी को? चलिए, क्लास आपको पसंद आई, आप इस क्लास को लाइक कीजिए, जो भी डाउट कमेंट सेक्शन के अंदर लिखिए। मिलेंगे हम क्लासेस के अंदर, तब तक के लिए धन्यवाद।